अस्सलाम वालेकुम। आज जो हम टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं वो है paraffin wax bath therapy. Paraffin wax bath therapy हमारे पास होती क्या है? इसमें हम डिफरेंट बॉडी पार्ट्स के ऊपर जो है वो मोल्टन paraffin wax अप्लाई करते हैं। मोल्टन paraffin wax का टेम्परेचर 40 टू 44 डिग्री सेल्सियस तक होता है, जबकि जो इसका मेल्टिंग पॉइंट है वो 51 टू 55 डिग्री सेल्सियस तक होता है। अगर हम मोल्टन वैक्स जिसका टेम्परेचर 51 टू 55 डिग्री सेल्सियस हो, इसको बॉडी पार्ट्स के ऊपर अप्लाई कर देंगे तो इससे क्या होगा कि बॉडी टिश्यूज़ जो हैं वो बर्न हो सकते हैं। बॉडी टिश्यूज़ को बर्न होने से बचाने के लिए हम जो है इसका मेल्टिंग पॉइंट कम करते हैं। मेल्टिंग पॉइंट कम किस तरह करेंगे कि हम इसके अंदर कुछ इम्प्योरिटीज़ ऐड कर सकते हैं। इम्प्योरिटीज़ कौन कौन सी ऐड कर सकते हैं? लिक्विड पैराफिन ऐड कर सकते हैं और मिनरल ऑयल। लिक्विड पैराफिन और mineral oil as a impurity add करके हम जो है मोल्टन paraffin wax का जो मेल्टिंग पॉइंट है इसको कम कर सकते हैं, ताकि जो है पेशेंट की बॉडी टिश्यूज़ जो हैं वो बर्न ना हो। नेक्स्ट हमारे पास क्या आ जाता है कि जो paraffin wax bath therapy है वो छः गुना हमें ज़्यादा हीट प्रोवाइड करती है एज़ कंपेयर टू वाटर। छः गुना ज़्यादा हीट प्रोवाइड क्यों करती है? क्योंकि हमने इसके अंदर मिनरल ऑयल यूज़ किया एज एन इम्प्योरिटी, और मिनरल ऑयल क्या करता है कि paraffin wax का मेल्टिंग पॉइंट को कम कर देता है। नेक्स्ट वो बता रहे हैं कि अगर हम पैराफिन और मिनरल ऑयल को हम कम्बिनेशन में यूज़ करते हैं, कम्बिनेशन में क्यों यूज़ करते हैं? क्योंकि इसकी जो स्पेसिफिक हीट है वो कम होती है। स्पेसिफिक हीट कम होती है तो पेशेंट जो है वो ईजिली पैराफिन से निकलने वाली हीट को टॉलरेट कर लेता है as compare to water. As compare to अगर हम सेम टेम्परेचर के ऊपर वाटर यूज़ करें तो वाटर से ज़्यादा पेशेंट पैराफिन की हीट को ईजिली टॉलरेट कर लेता है। नेक्स्ट उन्होंने बताया कि हम कंपोजिशन कितनी रखते हैं, solid wax, liquid paraffin, petroleum jelly, इनकी कंपोजिशन कितनी रखेंगे? Seven ratio three ratio one. और सॉलिड वैक्स और या फिर अगर हम पैराफिन और मिनरल ऑयल यूज़ करें तो इसकी हम कंपोजिशन कितनी रखेंगे? Seven ratio one. Next उन्होंने बताया हुआ है कि कंडक्शन, कंडक्शन के ज़रिए जो है पैराफिन की जो हीट है वो पेशेंट की बॉडी के अंदर एब्जॉर्ब होती है। नेक्स्ट हमारे पास आता है paraffin wax bath unit. Paraffin wax bath unit के हमारे पास कौन कौन से पार्ट्स हैं? एक स्टेनलेस कंटेनर है, थर्मोस्टेट है, पावर पायलट लैंप है, मेंस है, थर्मोस्टेट पायलट लैंप है, लिड है और कास्टर है। paraffin wax bath unit में वो ये बता रहे हैं कि इसको जो है हमारे पास हीट करना आसान होता है, हीटिंग इसकी क्विकर होती है क्योंकि इसके अंदर कोई भी हमने वाटर जैकेट यूज़ नहीं किया होता जिसको हमें हीट करना पड़े। ठीक है, केसिंग के अंदर केसिंग के अंदर हमारे पास मेन स्विच लगा होता है जिसको हमने ऑन और ऑफ करना होता है। ठीक है, और paraffin wax bath unit के अंदर हमारे पास वैक्स पड़ी हुई होती है और पैराफिन ऑयल होता है। थर्मोस्टेट का हमारे पास क्या फंक्शन है? थर्मोस्टेट जो है वो हमारे टेम्परेचर को रेगुलेट करता है, टेम्परेचर को मेंटेन करता है और इसके अंदर एक नोब लगी होती है जिसके ज़रिए हम टेम्परेचर को मेंटेन रखते हैं। थर्मोस्टेट पायलट लैंप का फंक्शन क्या है? ये हमें बताता है कि थर्मोस्टेट ऑन है या ऑफ है।
इसी तरह पावर पायलट लैंप का क्या फंक्शन है कि ये हमें बताता है कि पावर ऑन ऑन है या ऑफ है, ठीक है। थर्मोस्टेट पायलट लैंप बता रहा है थर्मोस्टेट ऑन है या ऑफ है, और पावर पायलट लैंप बता रहा है कि पावर ऑन है या ऑफ है। नेक्स्ट हमारे पास लिड आता है। लिड क्या करता है? लिड जो है वो कंटेनर को कवर करता है। और लास्ट है कास्टर। कास्टर हम क्यों यूज़ करते हैं? कास्टर की मदद से हम paraffin wax bath unit को एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकते हैं। मेथड्स में हमारे पास क्या आ जाता है? सबसे पहले हमने जो जिस पार्ट को ट्रीट करना है उसको हमने सोप और वाटर की मदद से धो लेना है। धोने के बाद उसके अंदर मॉइस्चर आ जाएगा तो हम टावल से उसको ड्राई कर लेंगे। पेशेंट की पोजीशन ऐसी होनी चाहिए कि जिस पार्ट को हमने ट्रीट करना है वो वैक्स बाथ यूनिट के करीब हो, वैक्स बाथ कंटेनर के। उसके बाद हमने क्या करना है कि एप्लीकेशन से पहले हमने जो बॉडी टिश्यूज़ हैं उनको, उनके अंदर मॉइस्चर वगैरह उसको अच्छे तरीके से ड्राई कर लेना है। अगर हमने मॉइस्चर को ड्राई ना किया तो पेशेंट की बॉडी जो है उस पर बर्न हो सकते हैं, ठीक है। टू अवॉइड बर्न हमने जो है वो मॉइस्चर को रिमूव कर लेना है। उसके बाद हम वार्म वैक्स को प्लेस करते हैं पेशेंट की बॉडी टिश्यूज़ के ऊपर। उसके लिए डिफरेंट टेक्निक्स और ट्रीटमेंट है, वो हम आगे देखते हैं कौन कौन सी टेक्निक्स और ट्रीटमेंट है और ट्रीटमेंट टाइम कितना है हमारे पास, ten to twenty minutes. Next हमारे पास आ जाती हैं techniques of application. Techniques of application में सबसे पहली टेक्निक जो हमारे पास है वो है direct pouring method. Direct pouring method में हम क्या करते हैं कि जिस बॉडी पार्ट को हमने ट्रीट करना है उसके ऊपर डायरेक्टली किसी मग की मदद से जो है वो मोल्टन वैक्स अप्लाई कर देते हैं। उसके बाद हम उस पार्ट को किसी टावल वगैरह की मदद से लपेट देते हैं। हम दस से बारह मिनट के लिए हम उसको छोड़ देते हैं ताकि वो जो वैक्स है वो वहाँ पे सोलिडिफाई हो जाए। और हम वैक्स की कितनी सेवरल लेयर्स अप्लाई कर सकते हैं, तकरीबन चार से छः लेयर्स जो है वो पेशेंट की बॉडी टिश्यूज़ के ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। सेकंड मेथड हमारे पास कौन सा आ जाता है, brushing method. Brushing method में हम डिफरेंट साइजेस के ब्रश यूज़ करते हैं। पेशेंट के जिस पार्ट को ट्रीट कर रहे हैं उसके ऊपर हम वैक्स को अप्लाई करने के लिए डिफरेंट साइजेस के ब्रश यूज़ करते हैं। इसमें भी हम सेवरल कोट्स अप्लाई कर सकते हैं, चार से छः लेयर्स लगा सकते हैं। उसके बाद हम जो है वैक्स को छोड़ देते हैं सोलिडिफाई होने के लिए और लास्ट में हम क्या करते हैं कि उसको टावल की मदद से रैप कर लेते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है डायरेक्ट इमरियन और डिपिंग मेथड। इसमें हम क्या करते हैं कि इसमें हम एक कंटेनर लेते हैं, कंटेनर के अंदर paraffin wax होती है। उसके अंदर हम क्या करते हैं, पेशेंट के जिस बॉडी पार्ट को ट्रीट करना है उसको उसके अंदर डिप करते हैं, उसके बाद उसको बाहर निकाल लेते हैं। बाहर निकालने के बाद हम वैक्स को सोलिडिफाई होने देते हैं। जैसे ही वैक्स सोलिडिफाई होती है तो हम उस पार्ट को दोबारा डिप कर देते हैं कंटेनर के अंदर ताकि एक और लेयर उसके ऊपर आ जाए paraffin wax की। उसके बाद हम उसको टावल की मदद से रैप कर देते हैं। ये जो मेथड है हमारे पास डायरेक्ट इमरियन या डिपिंग मेथड, इसको हम डिस्टल बॉडी पार्ट्स को ट्रीट करने के लिए यूज़ करते हैं। लास्ट मेथड हमारे पास आ जाता है टावलिंग और bandaging method.
इसमें हमारे पास क्या होता है कि इसमें हम कोई भी टावल लेते हैं या भी किसी बैंडेज वगैरह का रोल बना लेते हैं, ठीक है। उसके बाद हम उसको डिप करते हैं paraffin wax के अंदर। paraffin wax के अंदर डिप करने के बाद हम उसको पेशेंट की बॉडी के अराउंड रैप कर देते हैं। इसकी हम इसकी भी हम सेवरल लेयर्स अप्लाई कर सकते हैं पेशेंट की बॉडी के ऊपर, ठीक है। और इसको हम प्रोक्सिमल बॉडी पार्ट्स को ट्रीट करने के लिए यूज़ करते हैं। डिपिंग मेथड ये direct immersion method distal part के लिए था, टावलिंग और bandaging method ये हमारे पास है प्रोक्सिमल पार्ट्स के लिए। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें कि एक हमने जब ट्रीटमेंट दे लिया paraffin wax bath से तो हमने क्या करना है कि नेक्स्ट सेशन के लिए उसको रीयूज़ के लिए हमने उसको अच्छे तरीके से स्टेरिलाइज़ कर लेना है। रेगुलर क्लीनिंग करनी है और वैक्स को चेंज करते रहना ताकि अच्छी हाइजीन मेंटेन रहे। नेक्स्ट हमारे पास paraffin wax bath therapy के कुछ इफ़ेक्ट्स एंड यूजेस आ जाते हैं। इसमें हम सबसे पहला इसका है कि हम इसको सुपरफिशियल हीटिंग के लिए यूज़ करते हैं टिश्यूज़ की। इससे हमारे पास जो है वो लोकल सर्कुलेशन इंक्रीज़ होती है जिस एरिया में हम यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। स्किन की प्लायबिलिटी इंक्रीज़ होती है। प्लायबिलिटी में फ्लेक्सिबिलिटी हम उसको थोड़ा सा मोल्ट वगैरह कर सकते हैं स्कार वगैरह के केस में। स्टिफनेस कम होती है और हमारे पास पेन कम होती है। नेक्स्ट हमारे पास आती है इंडिकेशंस, किन किन केसेस में हम इसको यूज़ करेंगे। रूमेटाइड आर्थराइटिस के केस में यूज़ कर सकते हैं, ऑस्टियोआर्थराइटिस के केस में यूज़ कर सकते हैं, जॉइंट स्टिफनेस या एडिशंस के केस में यूज़ कर सकते हैं, पोस्ट इमोबिलाइजेशन स्टिफनेस और स्कार्स वगैरह के केस में। स्कार्स वगैरह के केस में मैंने जैसे बताया कि प्लायबिलिटी करवाने के लिए हम जो है वो paraffin wax bath therapy को यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आती है कॉन्ट्राइंडिकेशंस, कहाँ कहाँ यूज़ नहीं करना। ओपन वाउंड में यूज़ नहीं करना, स्किन रैशेज़ में यूज़ नहीं करना, एलर्जिक कंडीशन में यूज़ नहीं करना, पेशेंट की स्किन सेंसेशन इम्पेयर है तो यूज़ नहीं करना क्योंकि उसे पता नहीं चलेगा और बर्न वगैरह हो जाएगा, और डिफेक्टिव आर्टीरियल सप्लाई के केस में यूज़ नहीं करना। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है कि हमने paraffin wax bath unit की मेंटेनेंस किस तरह करनी है, ठीक है। हमने paraffin wax bath unit को स्टीराइल करना है। स्टीराइल करने के लिए हमने इसको 212 डिग्री फ़ारेनहाइट पे हीट करना है। रीयूज़ के लिए हमने क्या करना है कि उसकी स्टेरिलाइजेशन करनी है बार बार, ठीक है। और जो हमारे पास मोल्टेड paraffin wax है उसको हमने उसके अंदर से निकाल लेना है, फ़िल्टर कर लेना है और उसके बाद इसको वापस रीयूज़ के लिए ले आना है, ठीक है। मतलब जो हमारे पास नॉर्मल paraffin wax है उसके अंदर जो मेल्ट हो गई है उसको निकाल लेना है और बाकी को हमने फिर रीयूज़ कर लेना है, ठीक है। और जो वैक्स है उसको हमने छः महीनों में एक दफ़ा लाजमी चेंज करना है।